नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Narayan Sir Classes के इस नए video में। आज के video में हम क्लास 12 Biology का chap 8 मानव स्वास्थ्य तथा रोग का Objective क्वेश्चन हल करेंगे। इससे पहले हमने chap 7 तक Objective क्वेश्चन हल करा दिया है। यदि आपने उसे नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में उसका video है, ज़रूर आप एक बार देखिए। ये सारे Objective क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और एग्जामिनेशन की दृष्टि से बहुत ही लाभदायक है और ये सारे क्वेश्चन किसी न किसी वर्ष बोर्ड एग्जाम में और अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे गए हैं। तो ये क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट होते हैं और सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड होते हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग ज़रूर video को देखिए और ज़्यादा से ज़्यादा इन क्वेश्चनों को हल करने का प्रयास कीजिए। तो शुरू करते हैं आज का सेशन और इसमें हमारा पहला क्वेश्चन हो जाएगा जो कि आपके स्क्रीन पर दिख रहा है। इनमें से किस रोग हेतु एलिसा जांच करनी चाहिए? इनमें से किस रोग हेतु एलिसा जांच करनी चाहिए? ऑप्शन ए है मलेरिया, ऑप्शन बी मियादी बुखार या टाइफाइड, सी एच आई वी यानी एड्स और डी इनमें से कोई नहीं। इनमें से कोई नहीं। तो आपको इसका आंसर बताना है, सभी लोगों को पता होगा क्योंकि इसे क्लास में हमने खूब अच्छे से बताया हुआ है। एलिसा, एलिसा है क्या, यह किसके जांच के लिए होता है एलिसा टेस्ट? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option C, H I V AIDS का, एच आई वी एड्स के जांच में एलिसा टेस्ट करवाया जाता है। खूब ही डिटेल में हमने इसे बताया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसके द्वारा डेंगू का विस्तारण होता है? इनमें से किसके द्वारा डेंगू का विस्तारण होता है? ऑप्शन ए सीसी मक्खी, ऑप्शन बी मच्छर, ऑप्शन सी प्रदूषित वायु, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका भी आंसर यदि आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए इसका आंसर क्या होगा। चलिए बता देते हैं, इसका सही आंसर हो जाएगा बी, ऑप्शन बी मच्छर, यानी कि डेंगू का विस्तारण मच्छर के द्वारा होता है। डेंगू एक बहुत ही घातक रोग है और फैलाता इसे कौन है, तो मच्छर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, वायरस को के कोर में इनमें से क्या पाया जाता है? वायरस के कोर में इनमें से क्या पाया जाता है? Option A DNA, option B RNA, option C दोनों में से कोई एक, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दोनों में से कोई एक, क्योंकि वायरस में या तो डीएनए होगा या आरएनए होगा, दोनों एक साथ नहीं होता है। वायरस में दोनों एक साथ नहीं होता है, इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, इन्फ्लुएंजा इनमें से किसके द्वारा होता है? इन्फ्लुएंजा किसके द्वारा होता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार पूछा जा चुका है ये। इसका option A influenzavirus, B myxovirus, C herpes virus व डी इनमें से कोई नहीं। आपका, आपको इसका आंसर पता होना चाहिए। यदि पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। चलिए इसका आंसर बता देते हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा मिक्सो वायरस, ऑप्शन बी सही है, मिक्सो वायरस। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, फील पाव या हाथी पाव रोग का रोगाणु है। फील पाव या हाथी पाव रोग का रोगाणु है। Option A Wuchereria, B Ascaris, C Taenia, D इनमें से कोई नहीं। तो इसका भी आंसर आप लोगों को पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और चलिए इसका आंसर बता देते हैं। इसका आंसर हो जाएगा बुचरेरिया। बुचरेरिया फील पाव या हाथी पाव रोग का रोगाणु है Wuchereria. Next question, question number six, antibiotic शब्द के प्रणेता है। एंटीबायोटिक शब्द के प्रणेता है Fleming, option A, B Jenner, C Waksman, D इनमें से कोई नहीं। तो एंटीबायोटिक शब्द किसने दिया? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जेनर ने, एडवर्ड जेनर, इन्होंने एंटीबायोटिक शब्द दिया। Next question, question number seven, यौन संचरित रोग निम्नांकित में से कौन है? यौन संचरित रोग निम्नांकित में से कौन है? Option A AIDS, B syphilis, C gonorrhoea, D इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर आपको बताना है। यदि आपने इस चैप्टर को पढ़ा है तो ज़रूर आपको ये सब आता है, और आता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो इसका सही आंसर बता देते हैं। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इनमें से सभी, यानी कि एड्स, सिफिलिस, गोनोरी, ये सभी रोग क्या है? तो यौन संचारित रोग है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, टी लिम्फोसाइट उत्पन्न होता है। ऑप्शन ए पेट से, बी थाइमस से, सी यकृत से, डी अस्थि मज्जा से। टी लिम्फोसाइट किससे उत्पन्न होता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा आंसर डी अस्थि मज्जा से। अस्थि मज्जा से बताया गया वयस्कों में ये जो लिम्फोसाइट है वो अस्थि मज्जा से और भ्रूण में यकृत से। तो यहाँ से टी लिम्फोसाइट उत्पन्न होता है, तो वयस्क की बात कर रहा है, इसलिए इसका ऑप्शन डी सही होगा, अस्थि मज्जा से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नाइन, अर्बुदीय विषाणु कारक है। Option A polio, option B क्षय रोग, ऑप्शन सी पीलिया, ऑप्शन डी कैंसर। अर्बुदीय विषाणु कारक है किसके लिए? पोलियो के लिए, क्षय रोग के लिए, पीलिया के लिए, कैंसर के लिए। तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कैंसर के लिए। कैंसर के लिए जो है अर्बुदीय विषाणु कारक है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नांकित में से कौन विषाणु जनित रोग है? कौन विषाणु जनित रोग है? ऑप्शन ए हैजा, option B malaria, option C polio, option D इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर आपको बताना है। जरूर आप इसे जानते हैं कि कौन विषाणु जनित रोग है। सभी तो नहीं हो सकता क्योंकि हैजा जीवाणु से होता है, विषाणु से नहीं होता है, बैक्टीरिया से होता है, वायरस से नहीं होता है। उसी प्रकार मलेरिया, तो मलेरिया जो है ये भी विषाणु से नहीं होता है, ये जो एक प्रकार के प्रोटोजोन से होता है, इसके भी बारे में हमने बताया हुआ है। और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, यानी कि पोलियो। पोलियो विषाणु जनित रोग है। Next question, question number eleven, रुधिर में पाए जाने वाले इम्यूनोग्लोबुलिन है। रुधिर में पाए जाने वाले इम्यूनोग्लोबुलिन है। Option A I G A, option B I G D, C I G G, option D I G M. तो इसका सही आंसर हो जाएगा आई जी एम। आई जी एम रुधिर में पाए जाने वाला इम्यूनोग्लोबुलिन प्रोटीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number twelve. Question number twelve, निम्नांकित में से कौन यौन संचारित रोग है? Option A gonorrhoea, option B malaria, option C हैजा व डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए गोनोरी। गोनोरी यौन संचरित रोग है। Next question, question number thirteen, cancer का कारक है। Option A oncogenes, option B अर्बुदीय विषाणु, ऑप्शन सी दोनों ए तथा बी और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कैंसर का कारक क्या है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दोनों, अर्बुदीय विषाणु भी है और ऑन्कोजीन भी है, इसके दोनों के द्वारा कैंसर रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, सुजाक गोनोरिया रोग है। आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन दिख रहा है, सुजाक यानी कि गोनोरिया रोग है। ऑप्शन ए जलजनित रोग, ऑप्शन बी हवाजनित रोग, ऑप्शन सी यौन संचारित रोग, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं, यानी कि रोग ही नहीं है।
तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यौन संचारित रोग है। बार बार ये चीज आ रहा है, सुजाक यानी कि गोनोरिया यौन संचारित रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 15, हिस्टामिन संबंधित है किससे? ऑप्शन ए उदासीन, बी लिम, बी लिम्फोसाइट, सी एंटीबॉडी और डी एलर्जी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी एलर्जी। हिस्टामिन संबंधित है एलर्जी से, किससे? तो एलर्जी से। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16, डेंगू बुखार किसके कारण होता है? डेंगू बुखार किसके कारण होता है? ऑप्शन ए जीवाणु, ऑप्शन बी विषाणु, option C protozoa, option D कृमि। तो डेंगू विषाणु किसके कारण होता है? जीवाणु के कारण होता है, विषाणु के कारण होता है, या प्रोटोजोआ के कारण होता है, या कृमि के कारण होता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विषाणु के कारण। डेंगू बुखार विषाणु के कारण होता है। तो डेंगू बुखार किसके कारण होता है? तो विषाणु के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 17, यौन संचारित रोग है। यौन संचारित रोग है। Option A chlamydia, option B AIDS, option C herpes और ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, क्लेमीडिया भी, एड्स भी और हार्पिस भी, सभी यौन संचारित रोग हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, विडाल परीक्षण किस बीमारी के लिए किया जाता है? विडाल टेस्ट किस बीमारी के लिए किया जाता है? Option A malaria, option B typhoid, option B हैजा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो विडाल परीक्षण यानी कि विडाल टेस्ट जिस बीमारी के लिए किया जाता है वह बीमारी है टाइफाइड। टाइफाइड में विडाल टेस्ट किया जाता है कि रोग टाइफाइड हुआ है कि नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19, निम्नलिखित में कौन सा रोग प्रोटोजोआ परजीवी द्वारा संचारित होता है? कौन सा रोग प्रोटोजोआ परजीवी द्वारा संचारित होता है? Option A amoebiasis, B malaria, C kala-azar, D सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सभी। अमीबियासिस भी, मलेरिया भी, कालाजार भी, ये सभी प्रोटोजोआ परजीवी द्वारा संचारित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 20, विषाणु जो कैंसर उत्पन्न करते हैं, विषाणु जो कैंसर उत्पन्न करते हैं, अर्बुदीय विषाणु ऑप्शन ए, ऑप्शन बी जीवाणुभोजी, ऑप्शन सी टीएमबी व ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अर्बुदीय विषाणु कैंसर उत्पन्न करते हैं। ऑप्शन ए सही होगा, अर्बुदीय विषाणु कैंसर उत्पन्न करते हैं। Next question, question number 21, brown sugar रासायनिक रूप से क्या है? ब्राउन शुगर रासायनिक रूप से क्या है? Option A diacetyl morphine hydrochloride, B theophylline, C lorazepam, D methedrine. तो इसका सही आंसर हो जाएगा option D methedrine. Brown sugar रासायनिक रूप से क्या है? तो मेथिड्रीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 22, निम्नलिखित में संवेदन मंदक पदार्थ है। संवेदन मंदक पदार्थ है। ऑप्शन ए तंबाकू, बी दारू या अल्कोहल, सी हशीश या हेरोइन, डी भांग या ओपियम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए तंबाकू, संवेदन मंदक पदार्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23, निम्नलिखित समूहों में कौन संवेदनात्मक स्वापक पदार्थ है? निम्नलिखित समूहों में कौन संवेदनात्मक स्वापक यानी कि नारकोटिक पदार्थ है? ऑप्शन ए मार्फिन, कोकीन और चाय, बी हेरोइन, कोकीन और तंबाकू, सी ब्राउन शुगर, हशीश और कॉफी, डी कोकीन, हेरोइन और हशीश। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option D, option D cocaine, heroin और हशीश क्या है? तो नारकोटिक पदार्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 24, संक्रमित पेयजल से फैलने वाला रोग इनमें से कौन है? यानी कि संक्रमित जो पेयजल है उससे कौन सा रोग फैलता है? ऑप्शन ए मलेरिया, बी मियादी बुखार या टाइफाइड, सी फाइलेरिया, डी काला ज्वर। डी काला ज्वर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा बी मियादी बुखार या टाइफाइड। संक्रमित पेयजल से फैलने वाला जो रोग है वो है मियादी बुखार या टाइफाइड। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि आपके स्क्रीन पे है। निम्नांक क्वेश्चन नंबर 25, निम्नांकित में वायु जनित रोग कौन सा है? ऑप्शन ए क्षय रोग, B diphtheria, C pneumonia, D सभी, इनमें से सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी न्यूमोनिया, वायु जनित रोग है। न्यूमोनिया क्या है? तो वायु जनित रोग है। आगे बढ़ जाते हैं और अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 26 जो कि आपके स्क्रीन पे है। जैविक खाद का मुख्य स्रोत है, जैविक खाद का मुख्य स्रोत है। ऑप्शन ए हरा शैवाल, बी ईस्ट, सी जीवाणु, डी लाल शैवाल। हरा शैवाल, ईस्ट, जीवाणु या लाल शैवाल। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हरा शैवाल। जैविक खाद का मुख्य स्रोत है हरा शैवाल। आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 27, ऑन्कोलॉजी किसका अध्ययन है? ऑन्कोलॉजी किसका अध्ययन है? Option A cancer, B oncogenes, option C A और बी दोनों, डी विषाणु। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कैंसर। कैंसर का अध्ययन जिसके द्वारा होता है उसे बोला जाता है ऑन्कोलॉजी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 28, यौन संचारित रोग है। ऑप्शन ए खासरा, B typhoid, C gonorrhoea, D TB. कौन यौन संचारित रोग है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सी गोनोरिया। गोनोरिया यौन संचारित रोग है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 29, कैंसर किस कारण से होता है? ऑप्शन ए जीवाणु द्वारा, ऑप्शन बी ऑन्कोजीन्स द्वारा, ऑप्शन सी ए और बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, ऑप्शन बी ऑन्कोजीन द्वारा। कैंसर किस कारण होता है? तो ऑन्कोजीन द्वारा। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 30, इनमें से कौन जीवाणु जनित रोग है? ऑप्शन ए कुष्ठ रोग, ऑप्शन बी क्षय रोग, ऑप्शन सी, ये ऑप्शन सी है इनमें से सभी, और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं, कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इनमें से सभी। कुष्ठ रोग और क्षय रोग दोनों जीवाणु जनित रोग है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 31, इनमें से कौन स्वप्रतिरक्षा रोग का उदाहरण है? इनमें से कौन स्व प्रतिरक्षा रोग का उदाहरण है? ऑप्शन ए दमा, option B rheumatoid arthritis, option C cancer, option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा option B, option B rheumatoid arthritis स्वप्रतिरक्षा रोग का उदाहरण है। क्या? Rheumatoid arthritis. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर thirty one, thirty two, तंबाकू के सेवन से शरीर में कौन सा उपापचयी परिवर्तन शीघ्र परिलक्षित होता है? ऑप्शन ए अधिवृक्क ग्रंथि के उद्दीपन से कैटेकोलेमिन का रक्तस्राव, ऑप्शन बी व्यक्ति के रक्तचाप तथा हृदय स्पंदन की दर में एकाएक वृद्धि, ऑप्शन सी इनमें से दोनों ए और बी, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी इनमें से दोनों ए और बी दोनों। आगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33, इनमें से कौन सी बीमारी प्रत्यूर्जक द्वारा उत्पन्न होती है? इनमें से कौन सी बीमारी प्रत्यूर्जक द्वारा उत्पन्न होती है? ऑप्शन ए त्वचा कैंसर, ऑप्शन बी हैज्वर, ऑप्शन सी इंटेरिक ज्वर, ऑप्शन डी गलगंड। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हैज्वर, हे ज्वर। तो यहाँ पे हमने चैप्टर 8 का जितने भी सारे Objective क्वेश्चन बनते थे सभी Objective क्वेश्चन हमने यहाँ पे हल कराया। उम्मीद है कि आप लोगों को ये चीज़ें समझ में आया होगा और यदि आपको ये समझ में आता है तो कमेंट माध्यम से ज़रूर बताइए। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और इसे अपने मित्रों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए thank you, thank for watching. जुड़े रहिए Narayan Sir Classes के साथ।